नमस्कार दोस्तों आज हम चप्टर नमबर 7 के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं यह जो चप्टर नमबर 7 है उसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं कैलिब्रेशन ब्लॉक और पाइपिंग किसके बारे में कैलिब्रेशन ब्लॉक और पाइपिंग अभी तक हमने जो डिस्कस कि किया वह नॉन पाइपिंग के बारे में डिसकस किया चलो बई यह हैं अभी कितना का था 19 mm का था कितना चलो अब कर था अभी 19 mm के अंदर हम डियसी बनाते हैं तो हमें कहां तक हम यूटी कर सकते हैं तो इसके बारे में यह हमारा यह सेमी सेक्षन पाइट अडिकल और अठीकल कौन्चा है उसमें यह जो है लिखा है नॉन पाइपिंग कैलिब्रेशन ब्लॉक उसमें लिखा है कि अगर अगर हम लोग 19 mm के अंदर डियसी बनाते हैं तो अम कितने अम्म तक काम कर सकते हैं 25 mm वेल्ड मेटल है वहां तक हम लोग वो ड जो बनाया हमने उसमें काम कर सकते हैं अगर पचीश से ज़्यादा हो गया ठिक्नेस तो अगर पचीश से ज्यादा हो गया 25-50 mm gen देश के अंधर हमें उसमें टोड़ा मोटा paragraphहों कि अब को यहिएंन gifts familiar पढ़ेगा उसके बाद में आपको जो छोटे-छोटे प्लेट डिपेक्टिव पीस है उसमें आपको यूटी करना पढ़ेगा समझ में आ रा है ना को असरी हवा में खचरबाचर करना स्टाप नहीं कर देना है आपको पहले क्या करना है बिए सी बनाना है पहले तो मशिन को चालो करना है उसके बाद उसको कैलिब्रेशन करना है या तो वी टू ब्लॉक ये है वी टू ब्लॉक तो उससे आपको कैलिब्रेशन करना है और कैलिब्रेशन करने के बाद फिर आपको डी एसी बनाना है और कितना मट्रियल के थिकनेस के ऊपर आपको काम करना है वो पहले द दीएसी बनाना पड़ेगा और वो दीएसी कितना ब्लॉक के अंदर होना चाहिए मेरा 38 mm 38 mm के अंदर में दीएसी बनाएगा तो पत्चीस से लेके 50 mm ठिकनेस तक में यूटी कर सकता हूं समझ में आया ना तो अभी मेरा ये जो प्लेट हो कितने में का है तो अभी दिखता है इसके लिए सब लोग के नहां भी रखते हैं अभी दीख रहा है लेकिन साइट पर आपको दिखेगा नहीं समझ में आए ना गल्फ कंट्रियों में जाओंगे तो आपको कुछ दिखेगा नहीं आपको वैसे भी हम लोग क्या कर रहे हैं नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट कर रहे हमें पता नहीं है और उसको फाइंड कर रहे हैं बिना तोड़े फाइंड कर रहे हैं समझ में आया ना तो आज हम डिस्कत करने जा रहे हैं वो क्यालिब्रेशन अबाशा पाइपिंग के बारे में तो यह है हमरा प्लेट में अपने यूटी करना है तो आपको डी ए सी जो बनाना है क्या अब हमिआन् गयाई ऑगए सब तो आपको लाटक के संवज में आ गिए ठीक है लेकिन ये पाइप में क्या खचर पचर वही डीएसी चलेगा इसमें तो करवेचर होगा इसमें भी दिखनेस लिमिट होगा तो क्या करना पड़ेगा तो ये ब्लॉक में आपको समझाने जा रहा हूं यहां पे ये जो मैंने ब्लॉक बता दिखाया है वो कैलिब्रेश पर यहां पर यह सब चीट दिखाया गया है अभी देखो यहां पर एक नौच है देख रहा है और यहां पर भी इक दोड़ा जगा है उसमझ में अब हाथ से प्रैक्टिकली लोगे ना तो पता चलेगा तो यहां पर लिखा है भाई कि यहां पर Not One लिखा है तो आये पहले तो हम नॉट वन देखते हैं, नॉट वन क्या है, नॉट वन ऐसा है, ये नॉट है, ये नॉट वन, नॉट शेल बी लॉकेटेड नॉट क्लोजर दैन थर्टीन इम्म, इसका मतलब यह हुआ, इसके पीश में कितना इस्टन्स होगा, 13 इम्म का इस्टन्स होगा समझ में आया कि नहीं है, ये ब्लॉक बनाना पड़ेगा, ये ब्लॉक नहीं है, और आप सीधा पाइपी में खाचार पाचार यूटी करने लगे, स्कैन करने लगे, तो चलेगा, नहीं, समझ में आया, उसका भी रूल से रेगुलेशन में धीरे-धीरे समझाने जा रहा इसके बीच में कितना डिस्टन्स रहेगा? 13 mm, इसका मतलब ये हुआ, यहाँ पे एक नौच है, एक नौच यहाँ पे है, वो दोनों के बीच में कितना डिस्टन्स होगा? 13 mm होगा, समझ में आया कि नहीं है? ओके, अभी मेजर टेप ले लो गई, अभी मुझे बोलो, ये यहाँ पे दिखाया है, कितना डिखाया है? लेंद, एल, ठीकिए? बड़ा मेजर टेप ले लो, बड़ा मेजर चलेगा, यह भी हो गया, देखो, यहाँ पे कितना क्या लिखा है? ये एल लेंद का होना चाहिए, ऐसाना? तो यहाँ पे पाट लेते हैं, हमें का, the minimum calibration block length, L, shall पिशल भी 200 mm और 8t तो इसका टी मतलब थीकने से कितना थीकने से 12 mm थीकने से ने इसका तो 12 into 8 कितना हुआ 96 mm तो क्या लिखा है या तो 200 mm या तो 96 mm विचेवर इस ग्रेटर तो दोनों बेसे बड़ा कौन है 90 6 बड़ा है या 200 बड़ा है यह है अम्रा जुगाडु मेजर टैर क्या है जुगाडु ठीक है सो और दो सो दस का है अभी देखो इसको मेजर करते हैं कि तो कितने का है 200 से ज़्यादा है समझ में है कि नहीं है नया कोई रॉकेट नहीं है वह चचा कुमार स्वामी चाप कहा है भूलना नहीं है ठीक है देखो मेजर मेंट किया तो कितना हुआ 200 हुआ तो आपको यह ज्यान रखना है हवा में कोई भी कैलिब्रेशन ब्लॉक नहीं बना सकते हैं कोड में जो बोला गया है उसी के इसाप से आपको कैलिब्रेशन ब्लॉक बनाना पड़ेगा तो यहां पर लिखा है 200 mm होना चाहिए चलिए यह बात समझ में आ गई इसके बा परशंटी टू 10 परशंटी मैक्सिमूम या तो मिनिमूम 8 परशंट होना चाहिए मैक्सिमूम 11 परशंट होना चाहिए हमने यहां पे कितना परशंट रखा है 10 परशंट रखा अगर 12 mm थिकने से कितने का थिकने से यह 12 mm थिकने से तो 12 mm थिकने इसका 10 परशंट करो कितना हो 1.2 तो इसका डेप जो है ना वो 1.2 mm है समझ में आया कि नहीं है ओ चचा क्या ना में आपका है अमल जी कहां से आप आये हैं बिहार से बिहार से कितने लोग है ओ मैं बिहार से तो बहुत सारे लोग है अब ही मुझे बोलो UP से कितने लोग है UP से आये बहुत गूंआ ओटल हमने स्टेट भी गिना था रोग कितने स्टेट हुए थे तोरटल हुआ मिला कि दिल्ली विल्ला मिला के तेरा लोग यहां पर आय कितने लोग आये कृट्स हमारा भेड में स्टार्ट ही था तारीम होता है हर माट की पांच तारीक पांच SUV आ आजमा कि वे भी बैक्स नहिंग डेंदिख याओ लेकिन रजी स्ट्रेशन करगा थीज़़ है 7 यहां पर अभी लिमिटेड सीट है मेरे पाद जगह नहीं है दो दो बिंडिंग रखा है लेकिन वो भी सब जो सब क्या हो जा रहा है फूल हो जा रहा है तो प्लीज रिजिस्टेशन करके आईए चलिए अभी हम आगे आते तो मिनिम्म कैलिग्रेशन ब्लॉग 200 mm या तो 80 दोनों में से जो बड़ा होगा वो लेना है तो यहां पर टी का थिकने समरा है यहां पर 12 mm बारा आठा 96 हुआ तो 96 और 200 mm दोनों से सबसे बड़ा कौन है 200 mm तो इसका जो लेन थे वो कितना होना चाहिए 200 mm हम लोग लिक के जाते हैं ठीक है यहां पर हो गया 200 mm ठीक है अभी यहां से कितना डिस्टन्स होगा यहां से कितना डिस्टन्स होगा समझने है यहां से कितना डिस्टन्स होगा त तो यह जो distance है वहां पे भी not one लिखा है not one में तो उने देखा है कितना लिखा था 13 mm तो यहां से अगर आप इसको major करेंगे तो 13 mm दूर होगा कितना होगा notch 13 mm दूर होगा समझ में आया ना कितने है कितने है ओडी उसका six inch का है तो six inch का है मतलब चार इससे तो बढ़ा ही है अगर चार इससे बढ़ा यह जो है लंबा यह जो वीट थे यह लंबा ही है ठीक है यह लंबा ही है यह वीट थे तो यह वीट जो है वो कितना लंबा है तो कितना लिखा है 6 mm maximum तो आप अगर इसको major करेंगे तो 6 mm maximum आएगा देखो, है की नहीं है इसका यह जो length है यह notch कितना लंबा है यह length, तो इसने लिखा है कि notch length 25 mm minimum होना चाहिए उससे ज्यादा होगा तो कोई problem नहीं है, तो यह कितना होना चाहिए 25 mm, यह 26 mm जैसा है 26 mm, समझगा है minimum 25 mm होना चाहिए तो 26 mm चलेगा 24 mm चलेगा 24 mm, तो यह जो है वो आपको सब चीज जहान रखना है यह मैं इसके लिए समझा रहा हूँ क्योंकि अगर यह आपने notch block समझ लिया, तो बहुत सारा आपका अंदर mind में जो question होगा जो जाएगा समझगा है ना यह कोई हवा में विसल बाई ने बनाया इसके लिए दे दिया, ऐसा घंटा नहीं होता है मैं कुछ घंटा भी नहीं हूँ समझगा है, सब चीज कौन है कौन है सबी सीज जो है ना वो ASME है, समझगा है ना ASME जैसा बोलता है वैसे हमें करना पड़ेगा ओके अभी minimum notch weight is not critical वो कोई critical नहीं है, वो length joint वो कोई critical नहीं है तो आएए, अभी हम लोग start करते हैं यह notch block के अंदर, DSE पहले तो कैसे बनाते हैं उसके बारे में depth में discuss करते हैं ठीके यहाँ पर नौच का, यहाँ पर cladding का किसीने मुझे question बुझा था, किसने बुझा था? cladding का इसने ऐसा बोला था, यह cladding क्या है यह cladding यहाँ पर लिखा यह क्या है समझो, कभी-कभी क्या होता है site में आप cladding करते हैं site में cladded material यूज होता है तब भी, नौच जो है अंदर जितना चाना जाना चाहिए 8% T2 11% T, इसके बीच में ही यहाँ पर material के अंदर जाना चाहिए समझो, cladding का 10 mm थिकने से बहुर एक्जामपल, तो 10 mm cross करके भी, original हमारा जो नौच है, उसको इतना जाना ही चाहिए, समझ में आया कि नहीं आया तो यह सब चीज है, cladding material generally इसके लिए किया जाता है ताकि corrosion ना हो material long term के लिए टीके, इसी की बज़े से किया जाता है अब ही, हम लोग एक यहाँ पर notch drop करते है जनरल यह महुत बड़ा होता है पुरा pipe होता है यह जो है ना, वो पुरा pipe है 6-inch का क्या है? पाइप है, यह pipe है इसको क्या है, आदा काटा, आदा किसी और को बेचा होगा आदा किसी और को बेचा होगा समझाया है ना? हमें उससे कोई मतलब नहीं है और किसी का question है इसके बारे में? हाँ, बोलो यह मतलब कि जो 6-inch इसको कर सकते हो, मैक्सिमूम कितना कर सकते हो, मैक्सिमूम का क्वेश्चन मैं फिर से बोलता हूँ यह लोगों का question का आपका ग्रा नाम है? अरंजर कोई में का कहां से आए आए आप? जारखन से, आप सर? अभी शेख चौबे कहां से? यूपी, बनारसी से ऑके, बनारस, गुट गुट देखो, इसका question ऐसा है कि भाई मेंने ये 6-inch का ब्लॉक में डियेंसी बना लिया तो कोई भी pipe मैं में कर सकता हो, क्या? का? उसका ऐसा question है जाका क renew कर सकता हूं क्या यूटी को भी बने कोई ख़ोगा हो लेकिन ठीकने को यूटी कोई भी बरे में होुगा तो कर सकता हूं मट्रियल का होगा उसमें यूटी करना है तो कितने करना करना पड़ेगा अगर पचास से 75 या सौल था कितना था कितना था 700 का अगर है यूटी करना 50 से 100 तो कितना तक आप सेंटी फाइगा आपको यह साइड ड्रिल हॉल वाला प्लॉक लेना पड़ेगा डियसी बनाने के लिए समझ आया तो इसमें भाई मैं कुछ बोलता हूं वह सब चीज नहीं चलेगा मैं आपको यह सेमी दिखाता हूं ठीक है देखो यह है अमरा यह सेमी यह सेमी सेक्शन 5 आर्टिकल 4 2023 इसमें यह किसका है पहले तो यह समझ दीजिए अल्ट्रा सॉनिक एग्जामिनेशन मैथड और विल्ड अगर बेज मैटल रखेगा तो यहां पे क् कैलिब्रेशन ब्लॉक लिखा देखा आपने कैलिब्रेशन ब्लॉक उसी में यहां पे ब्लॉक करवेचर लिखा है देखा आपने ब्लॉक करवेचर पर अगर 500 mm OD डायामिटर क्या लिखा है 500 mm अबव डायामिटर का पाइप है तो उसको क्या किनना पाउर एक्जामिनेशन ऑफ मत्रिल वेट देखा इक्जामिनेशन सरफेस डायमिटर ग्रेटर देन 500 mm मतलब 20 फीच कह ऊपर का पाईप है तो ब्लॉक एसेंचली सैम करवेचर और अल्टर लेकिन अगर पांसो से चोटा है तो तो इसने ऐसा बोला है अगर आपका कर्वेचर जो है आपका कर्वेचर वो आपको देखना पड़ेगा समझो यह कितना है चे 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 तो 0.9 इंटू 6 करना है और 1.5 इंटू 6 करना है इतना डायामेटर तक हम कर सकते हैं यह है मीनिमूम यह है मैक्सिमूम समझ में आया कि नहीं है फिर से मैं समझाता हूँ यहां पर लिखा हुआ भी समझाता हूँ देखो और एक्सेप्ट वेर्थ यहां पर दूसर अधी आगे जा है वह तो सिंगल करवेचर में भी करवेचर फ्रॉम जिरो पॉइंटू 1.5 इंटू बेजिक केलिब्रेशन ब्लॉक डायामेटर होना चाहिए और एक्जामपल समझो 200 mm डायामेटर बतलब 8 हीच का पाइप है तो आपको 8 हीच बतलब कितना हुआ 200 इंटू 200 इंटू 0.9 कितना हैगा गिनो 180 mm ये डायामेटर आएगा कितना हैगा और 200 इंटू 1.5 करो तो कितना हैगा 300 इंटू आएगा तो अगर समझो आपने 200 mm मतलब 8 इंच में अगर आपने डियसी ब्लॉक बनाया है तो आपको मीनीमम इतने तक कर सकते हैं मैक्सिमम इतना करवेचर मतलब पाइप डाया कर सकते हैं समझ में आया यहां पर क्या लिखा है अगर 200 mm का है तो उसको जिरो पॉइंट जिरो पॉइंट नाइन से अगर कैल्कुलेशन करें तो 180 आएगा तो एक 180 आया यहां पर 300 आएगा तो यहां 300 आया देखो इसका डायामेटर में आप लोग योटी कर सकते हैं समझ में आया कि नहीं आया तो यह चार इंच का यह कितने इंच का है छे इंच क कित में आएगा किस में आएगा किस में आएगा छे इंच कर इंच कर सकते हैं नहीं हाłam कोई रोकेट से समझाता हूं इसमें तोड़ा क्यों जैसा है उसमें उसके जैसा नहीं है कि भए थीजे में करना है तो फिर उन्दिश्चे में कगा लगे लो इसमें ऐसा नहीं है कि यह अपको जितना भी डया है उसको 0.9 से अंतिक्टा से करना है वो आप minimum उतने में कर सकते हैं, उतना डाया में कर सकते हैं, यह कितना आया, 0.9 into 6, 5.4 inch pipe तक आप कर सकते हैं, 5.3 inch का pipe भी आप इससे, वो DSE उसमें यूद नहीं कर सकते हैं, यहाँ पे कितना आया, 9 inch, कितना, 9 inch, तो 9 inch से बड़ा pipe आप यह DSE इससे बनाया, तो आप 9.1 inch का pipe, जैसे आता नहीं है, लेकिन, for example, 10 inch का pipe भी इससे आप कर सकते हैं, यूटी, नहीं कर सकते हैं, समझ में आया हैं कि नहीं है, 0.9 और 1.5, और 2.5, ओके, अभी रही बात, यह बाई साब की बात क्लियर हो गया, आपका क्लियर हो गया, आपका question ऐसा था, कि मैं 6 inch pipe में खरता हो, तो कितने inch pipe तक कर सकता हो, आप 6 inch pipe में अगर DSE बनाते हैं, तो आप 5.4 inch pipe तक कर सकते हैं, और maximum आप 9 inch तक ओर DSE को यूज़ कर सकते हैं तो उसका प्लस और माइनस पचीस परसंट तक आप थिकनेस कर सकते हैं तो माइनस पचीस परसंट अगर इसका करेंगे तो शक्रण पई कितना हैं? 9, 9 mm थिकनेस तक आप ut कर सकते हैं और प्लस 25 करेंगे तो तो अंधरा इम्या थिकनेस तक आप ut कर सकते हैं समझ में आया है अगर 12 mm थिकनेस है इसका plus or minus 25% करना है अगर minus 25% करेंगे तो 12 mm थिकनेस का minus 25% कितना हैगा 9 mm थिकनेस तो 9 mm पैप जो है थिकनेस पैप का थिकनेस उसमें आप यूटी कर सकते है ये डी एसी का यूज करके समझ में आया कि नहीं है एक दम सिंपल है इसमें नहीं है यहां पे तोड़ा इजी था क्या था इजी था यह नौन पाइपिंग कैलिब्रेशन ब्लॉक था कैसा था नौन पाइपिंग लेकिन जब पाइप की बात आती है तो आपको थिकनेस को भी देखना है और डायमिटर को भी देखना है स्वार आया कि नहीं आया तो आप दोनों कौ circulating जाना है तब जाके आपको डिये सी वह कहां कहां सकता है वह होता है यह तो ठीक यहां पे बात कर रहें लेकिन पर जहांता नहीं हमको आया है हम लोगे ना साइट पर चाते हैं थोटे यॉप कर टाया मीटर तो स आप यहां पर कर दे रहे हैं फिर दो इच या तीन इच के पाइप में आपको यूटी करना है तो गंटा है यहां पर डी एसी चला है वह वहां पर चलेगा नहीं चलेगा सुन्गे आया ना तो यह सब चीज है तो मुझे नहीं लग रहा कि अभी किसी को कोई डाउट है इसमें कोई डाउट है कोई डाउट है इसमें डाउट है यह नौच ब्लॉक में किसी को कोई डाउट है तो अभी हम थियोरी स्टार्ट करते हैं थियोरी तो खतम होगे अभी प्राक्टिकल थोड़ा बोच अब हम स्टार्ट करेंगे अभी चलिए तो अभी हम लोग यहाँ पर मैंने एक नॉच दिखाया है नॉच दिखा देता हूं कि के क्या है क्या है यह इसा इसा होता है इसा होता है अगर अंदर नॉच करेंगे तो उसको ID notch, बहँ नूच करेंगे उसको OD notch, खीक है? अभी पहले, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे? यहाँ पे मैं probe रखेंगा, क्या करेंगा? probe, खीक है? यहाँ से इसा करेंगा तो यह पकडा जाएगा, पकडा जाएगा कि नहीं जाएगा? यहां पर में खचापचा खचापचा ऐसा करेगा तो यह पकड़ा जाएगा ना यह नौच किने पकड़ा जाएगा थोड़ा लंबा ड्रो कर दिया है ऐसा है तो मैं थोटा ड्रो करता हूं कि एक है कि यह नौच अभी है यहां पर अभी क्या कर रहा हूं यहां पर प्रोब रख रहा हूं तो क्या होगा है यहां से पकड़ लेगा इसको तो यह पहला जो काम हुआ हमारा आई डी नौच का हूँ यहां कि पहले लेग में पकड़ लिया ना यह क्या हुआ फस्ट लेग में पकड़ लिया समझे आया के नहीं पगड़ा अभी पहला हमको यह सब चीज मिलेगा लेकिन यह नौच का थिकनिस कितना है इसका 10% 12 का 10% कितना हुआ 1.2 mm इसका भी कितना होगा 1.2 mm हुआ समझाया तो मुझे बोलो depth कितना हुआ अगर depth की में बात करूँ तो depth कितना हुआ 10.8 तो यहां पर मशीन के अंदर क्या दिखाना चाहिए 10.8 रिक्वाइट क्या होना चाहिए 10.8 बराबर है ना इतना depth होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए क्योंकि इतना depth काटा है सुन्गा रहा अभी मैं दूसरा point find करता हूँ यहां से ऐसे यहां से ऐसे ठीक है तो यह पहला लेग और यह क्या हो गया second leg तो दूसरा जो हुआ वो od हुआ क्यों od पकड़ा रहा है तो यह हो गया 2nd leg second leg में देखो पहले 12 में हुआ फिर यह कितना है यह 10.8 है तो 12 plus 10.8 कितना हुआ 22.8 हुआ कि नहीं हुआ यह 12 mm फिर यह कितना है तो यह 10.8 10.8 हुआ 10.8 plus 12 किता हुआ 32.8 22.8 यह राइट अभी तीसरे पॉइंट के बाले में इसक्रस करते हैं अभी मैं थोड़ा पीछ चुले के जाता हूँ क्या करता हूँ क्यूंकि इसमें अंदर तो ऐसा प्रोग भोसा नहीं सकते हैं अनुदeration आए पाए पंदर हाँ हैसे तो थोड़ी अंदर से आप जाएँगे न तो बहुत से ही सब चीज क्याशप करना पड़ेगा ये पहला आपको आईटी पकर ना पड़ेगा फिर पीछे जाके वो टी पकंणना पड़ेगा फिर थोड़ा पीछे जाएंगे तो वापस ID मिलेगा अबको, क्या मिलेगा? ID, तो थर्ड में वापस आपको ID, लेकिन किसमें मिलेगा? थर्ड लेग मिलेगा कैसे? तो एक पहले तिरे ऐसे जाएगा ठीरे से जाएगा ठीरे से से जाएगा तो ये पहला पॉंक्ट प्रेंट दूसरा पॉंक्ट इस कीतना होगा पहले तो ये 12 और यह 10.1 तो 12 प्लस 12 प्लस 10.1 कितना हुआ 12 24 24 प्लस 10 34.1 34.1 समझा है नहीं हाँ कोई रॉकेट नहीं है वाई इसमे एक तुम सिंपल से हमने कैल्कुलेट किया ऐसा होना चाहिए ऐसा होना चाहिए फिर मशीन में देखें के क्या होगा वो तो अभी हम लोग इसको इंपलिमेंट कर देते हैं देखो यह टेबल मेंने बना के रखा है बीएची नॉस ब्लॉक पाइपिंग ब्लॉक 6 इंच का थिकनेस 12 इमें में थीटा हम लोग 60 डिग्री ले रहे वह कहां से ले रहे यहां पे प्रोब के अंदर वह आपका डिसीजन है समझ में आए कि नहीं आपका डिसीजन है यह 60 डिग्री अभी हम लोग देखो यह फर्स्ट ओडी और आईडी यह पहला लेक्ट दूसरा लेक्टी से लेक्ट पहले लेक्ट में मुझे कितना मिला डेफ्ट 10.8 दूसरे में कितना मिला 22.8 तीसरे में 34.8 एक रिक्वाइड लिग्वाइड आगे एक्चूर कौन देगा आपको मशीन जब आप डी असी बनाना स्टार्ट करोगे तब ठीक है अभी हम आते हैं साउंड पाथ यहां से मैंने इसा खचर घचर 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 गई तो यह हें मेरा साउंड पाथ है हां को skip district तो आपको तो पता है अगर एगर मेरा theta है तो कॉस theta is equal to same opposite side कौन सा है यह नियर side याएगा kos theta में near side याएगा sin theta में opposite side या नियर side कौन है b है क्या है डी है तो d sound path is equal to d by cos theta आएगा कि नहीं आएगा यह सिंपल है यह कोई rocket नहीं है अगर यह नहीं समझ में आ रहा है तो आपको यह ब्लॉक या तो एंगल प्रोप केलिब्रेशन मैंने समझाया है या तो यह साइड ड्रील वाल जो है उसमें आपको मैंने DSE समझाया है तो वह देख लेने क तो यह कैसा आता है एकदम सिंपल है नहीं आपको रॉकेट नहीं है तो यह क्या लिखा है sound path is equal to d by cos theta क्या है d by cos theta scientific policy होना कहा हो गया है अभी देखो नहीं कुछ नहीं है मैं अभी वापस start परता हूँ sound path is equal to d by cos theta तो अभी d कितना है पहले गा यह d 10.8 10.8 divided by cos 60 कितना आएगा 21.6 आएगा कितना आएगा 21.6 सिंपल है बहाँ ही नहीं है कोई rocket नहीं है मैं दिखाता हूँ देखो sound path is equal to d by cos theta अभी d कितना है 10.8 divided by cos 60 तो यह कितना आएगा 21.6 ठीक है नहीं है अब कुछ नहीं है दूसरे का कितना आएगा दूसरे में d change हो गया दूसरे point में d change हो गया है sound path is equal to d by cos theta तो d कितना है 20.8 divided by cos 60 तो 20.8 divided by cos 60 तो कितना आएगा 45.6 45.6 तीसरे का कितना आएगा 69.6 कैसे d है 34.8 divided by cos 60 तो 69.6 समझ में आया एक तों simple है भाई अभी रही बात skip distance की तो भाई skip distance तो उससे भी easy है क्या है उससे भी easy ठीक है अभी skip distance कैसा major करेंगे हम लोग skip distance is equal to पहले तो हम लोग यहाँ पर formula use कर लेते हैं देखो पहले हम लोग यहाँ पर 10 theta use करते है 10 theta is equal to क्या आएगा 10 theta यह theta है 10 theta मतलब skip distance opposite side divided by near side तो skip distance is equal to this को यहाँ पर ले लेते हैं तो d into 10 theta साहब यह पता नहीं चला है यह d यहाँ पर आ गया तो यह कैसे हो गया यह mathematics है है 30 क्लास का पांचवी क्लास का mathematics है तो हमारा एक क्लास mathematics का नहीं है हमारा जो क्लास है non destructive test का क्लास है तो आपको इतना थोटा इतना एकदम depth में मुझे जाने की ज़रूरत नहीं है यह sound skip distance is equal to d into 10 theta अभी d कितना है 10.8 into 10 60 कितना आएगा पहले काड़ कितना आएगा कोई यह बोलो जाना 18.70 दूसरे का 22.8 into 10 60 30 9.49 उसके बाद 34.8 एक सो दस लोग बैटे है एक तुम शार्प वाज से बोलना चाहिए तुमगन को समझ आ जाएगा 60.27 60.27 60.27 अधाम इसमें जॉब करने है ना इसके लिए तुड़ा वाद बढ़ा है आके बढ़ते हैं आके बढ़ते हैं चलिए अभी डिवीजन की बात आई डिवीजन कैसे फाइंड करनेगा तो पहले तो लीस्ट काउन कैसे फाइंड करना है ना वही समझने आ जाएगा तो पूरी दुनिया समझ लेंगे अब लीस्ट काउन पहले हमें फाइंड करना पड़ेगा लीस्ट काउन इस इक्वल तो क्या है कोई पिस पाइडिया है वा मजह आया लीस्ट काउन इस इक्वल तो रैंज आप जितना भी रख रहे हों डिवाइड भाई अभी देखो यहां पर मैं मशीन के ओपर जाँआ हूं चलो अभी मैंने नमब्र अफ डिवीजन कितना रखा है é rep 1995 अभी में तोड़ा 100 कर देता हूं क्या करता हूं सुरी नमबर ऑप डिविजन नहीं यह क्या फोलते है इसको अभी कितना रेंज है मेरा 100 कितना रेंज है मेरा 100 यहां पर जो भी रेंज रखोगे वह रेंज डिवाइड बाई कितना डिविजन है तो हम किनत हैं देखो एक जीरो एक दो तीन चार पांट छे साथ आट नहों दस ग्यारा बारा तेरा चवदा पंदरा सोड़ा सत्रा अच्छा अच्छा अगर आप आइस्टाइन टू डिजी एस मशिन या टी अपटी मशिन यूज़ करोगे तो उसमें वीचे का जो डिविजन है और तैम पचास आएगा ठीक है तो अभी आपको रहेंज कितना रहा है तो रहेंज हो गया सो और नमबर ऑप डिविजन हमने की ना अभी एका तुका तिक्का फ़ चास तो कितना हो कि या दू दो तो यहां पे मिस प्रैश्ट कॉन डिवाइड बाइड बाइट तुक्तुल्ट्वज़ कितना है वेक्जै ची सिक्स तो 2016 डिवाइड बाइड लेत तो एट समझ में आया कि नहीं आया और नहीं नहीं है इसको अमने लिस्ट कॉंट पहले से फीक्स होता है यह जितना भी रखा मशीन पचास पिक्स ही है तो पचास ओर टैम फीक्स रहेगा लेकिन यहां पर रेंज आप कितना रखते है वह रेंज डालना है रेंज डिवाइड बा सबसे पहले मसीन समझों बंद है बंद कर देता हूं बंद है अभी मैं मशीन को अपन अभी हम ढ़ने जा रहा है कहां पे बनाने यह दिया सी बनाने जा रहे तो उसके पास प्रिया पर प्रमिले होगे ना कर देंगे नहीं नहीं है कि वेश्डी के अन्डीटी सर्विस में यह सब चीज हो रहा है ठीके नाम तो बोलना भूली गय यहां पे गद्दा, तक्या, गेस सिलिंडर, रहने का सब चीज भ्री है, कोई पैसा नहीं है, समझ में आया कि नहीं है, बहुत सारे लोग जो है, वो बोलते है, वहां पे जाकर फैक होगा, तो घंटा फैक नहीं, यहां पे आपके सामने बैटे 110 लोग बैटे, कितने लोग ब है, बहुत सारे मशीन हैं, यूटी के बहुत सारे मशीन है, एम्टी के बहुत सारे मशीन है, पीटी के बहुत सारे सेयाट है, आर्टी का आर्टी पे मियोर भी बहुत है, और प्रैक्टिकल देने के लिए बाहर से एजन सी भी यहां पे आती है, स्पेशल आर्टी का मशीन लेके आपिका ौनेट करो वा भी सिखाती है वो कैसे सोर्स को मैंटेन करो करो भी सिखाती है। सकाए गर R so level 2 जो होता है बी ए आर सी लेव्ल टू होता है उसको आरे स्पगी और में गजाते को होते हैं अच्छा यहां पे यहां पर त्रैनिंगर देने आते हैं तो इसा नहीं सोचने का वहां पे होता है पूरी तुनिया 4,000 पिछ का रही एह पुरी तु invert और यहां पे तो पूरा फ्री है ट्रैनिंग भी प्री है गब्दा तक्या गैस सिलिंडर रूम इलेक्ट्रिसिटी वाटर विल सब चीज प्री है तो भई यस है हमारा टोटल कितनी कंट्री में काम चाप रहा है 53 तो वहां से सब सर्वाइब होता है और हम लोग स्पेशल इखाली इंडिया के लिए किसके लिए बाकि नैपल से भी यहां पर आते हैं श्रिलंका से भी यहां पर आते हैं लेकिन सब का चार्ज होता है क्या होता है लेकिन इंडिया का आपके पास पासपोर्ट है अगर इंड पूरे यहां पर रख लिया है हमने वह लोगों को पता है कौन जा है दर्मनंदन में भी लोग रहते हैं पूरा अलग अलग जगह पे और बहुत सारे लोग एक साथ में अगर सेटलमेंट है यहां पर आये और अच्छे से अच्छा टायनिंग लेके जाहिए एक दम शांदा टायनिंग लेके जाहिए मैं अगर जब तक युक्रेण और रशिया चलेगा तब तक वाइलेन गयास का एक दम चका चक पिक रहने वाला समझाया ना एंडिटी में बहुत पैसा है विल्दिंफिल में बहुत पैसा है ओईल एंड गैस सेक्टर अगर कोई भी उसका जॉब पगड़ लो रिप्रेक्टरी इस्पेक्टर बन जाओ पैसा है अमेरिकन पेट्रोलिम इस्टिटूट का ए हर छे महिने में एक सर्टीफिकेशन गैंग करना चाहिए हमारे गुरु भी जोते थैं हर छे महिने में कितने महिने में यहीं करोगे आपका घर बीबी बंगला सब्सक्राइफ हो जागा समझमें आगे नहीं है ना अगर कोई आरटी लोग होते है ना दो तो पास पास साल न में लेते हैं तो मरवाते नहों पंद्राइब 20,000-50,000 में आपको अगर केरियर बनाना है आपको आगे बढ़ना है तो every six month में minimum one certification गैंड करना चाहिए और वो सोच किसका है साउथ वाला सोच है कैसा है सोच यूपी विहार गुजराद महराष्ट वो सब लोगों का सोच हों भी oil and gas में यूज नहीं करना हमें किसका साउथ का सोच यूज करना है हर घर में एक एक दो दो लोग गल्प में है और यहां पे हम लोग दूर दूर तक नजर मारते हैं कोई हमारे गाव में एक लड़का है कतर गया है पूरे गाव में से एक लड़का होगा और साउथी में कितने लोग है बाहर ऐसा क्वेशन आता है कितने लोग है हर घर में दो लोग बहार एक लोग बहार और यहां पर डूनने में भी नहीं मिलते हैं यूपी बिहार गुजरात में समझ में आएक नहीं है तो इसके लिए सबसे ज़्यादा इंडिया का इकोनोमी को बूस्ट करता है अगर बहार का सरवायुकता रेमिटी इसको तो कौन करत हैं साइ। वाला करता है वहरा घर सल्एवरा अबी अमाग बढ़ते हैं यह हमारा ब्रोग्राम है उसमें प्रेक्टिकली स्टाट करते हैं ठीक है सबसे पहले हमें मशीन को स्टार्ट करना है यह हमारा मशीन बाद है लोग जिसको नहीं दिख रहा है वो यहां में देख सकते हैं अदर्वाइज यह मशीन में भी आप देख सकते हैं ठीक है चलिए स्टार्ट करिए एरीडेस कितने का है 50 का है तो जिसने भी पुराना वीडियो नहीं देखा है वो ये वीडियो देखेंगे तो घंटा सब चीज क्या जाएगा ओपर से जाएगा अगर यूटी को डेफ्ट में समझना है तो आपको मैनू सेटिंग पहले समझना पड़ेगा मैनू सेटिंग भी बंकिया था तोलोग किया तो गैरेशन से स्टार्ट आप समझ में एक नहीं है ये चाहिए पहला एको कहा दिखना चाहिए हम दुसरा एको तीसरा िगज दॉसरा योग तुरी घंटा है एक हाँ को गटा इस个ते का सब्य करना है करने के बाद क्या करना करना है का पे डियेजी के option में जाना है कहां पर जाना है कि दियेजी क्या है और ओफ था अभी इसको क्या करना है draw करना है draw करने के बाद अभी हमें पहला point find करना है कौन सा पहला point है idea angle होगे रहा डाला है सब बराबर है न ठीक है skip distance देखो यहाँ पे है अभी skip distance समझ में अगर नहीं आता है तो आपको skip distance पहले का किता है 80.70 तो यह जो नौच है ID का नौच है वहाँ से हमको 18.70 यहां तक आएगा समझ में आएगी नहीं है वो भी हमें पता नहीं है लेकिन ID का नौच पहले बखरना है तो लाइए यहाँ पे रोकिये no problem और चलेगा कोई दिखेगा नहीं चलो यहाँ पे इसको थोड़ा यहाँ पे फोकस करो रुको तो रुको इसको यहाँ पे ले ले लेते हैं ठीक है अजब गेट को सेंड रेनल करो कि मैं करूँ चलिए अब इदेखो गेट को थोड़ा फोटा कर लेते हैं गेट को बढ़ा देते हैं ठीक है पहला यह को कहा दिखना चाहिए था 80% से ज्यादा नहीं उठाने का ठीक है स्किप इस्टास 21.6 पे है अब देखो यह कुछ पूट रहा है सबसे पीग लेके आरा है अब आप सोचे कि यह पॉइंट कौन सा है यह पॉइंट यह जो आया है वह पॉइंट कहा है तो यहां यहां से दार से भी आएगा समझे आया और डेफ्स कितना है देखो यह पॉइंट कितना है 11.4 तो यह पॉइंट ओक हो गया चलो मिल गहा घंटा ऐसा नहीं करने का 21.6 डेफ्स कितना होना चाहिए था 20 10.8 20 कैसे आया ठीक है ओके अभी देखो इसको मैं प्रीज कर देता हूं क्या करता हूं प्रीज कर देता हूं यह पॉइंट आया कि नहीं आया यह परफेक्ट पॉइंट है समझ में आया कि नहीं यह यहां से मेजर भी कर सकते है skip distance होगे ना भाई लिख लो चलो यह तो पहली जाट के मैं आगे यह बहुत easy है इसमें थोड़ा मगज मारी है समझाया ना इसमें all find करना यह लेकि नॉच में बहुत easy है एकदम easy है कितना है 21.6 sound path कितना है 21.6 sound path के बाद depth कितना है 10.8 तो यह depth है 10.8 यह दूसरा color है ठीक है यह 10.8 और skip distance इतना है यह देख लेते हैं हवा में कोई नहीं 18.7 तो यह हो गया factory यह यह 18.7 ठीक है चलिए यह point हो गया अभी आपको क्या करना है आपको कुछ नहीं करना है machine को open किया उसको calibration किया calibration करने के बाद यहां पे draw D.A.C. में जाना है यहां पे draw D.A.C. में जाना है और यहां पे अभी enter कर देना है क्या करना है enter कर देना है enter किया तो यहां पे पहले one था अभी आप वो को बोल रहा है वो दूसरा point लेके जाओ कौन्सा point दूसरा point सेकंड लेक में अभी यह मुत्तुसरामी को पकड़ना है किसको पकड़ना है मतलब नाच को ठीक है अभी okay यहां पे skip distance कितना है 39.4 तो यहां पे 40 है में मगर major करोगे आप ठीक है यह देखो center मतलब यहां पे यहां पे आएगा कि नहीं आएगा यहां पे लेकिन बता नहीं है तो major girl लेना है अगर आपको confidence है तो खाचार पाचर गीज के आपको confidence से आप ले सकते है ठीक है चलिए अभी हम दूसरा point का start up करने जा रहे है यह दिखना है बड़ाबन नहीं नहीं यह इसमें ठीक है अभी देखो साउंड पाच दूसरे का कितना है 45 5.6 सबसे पीक ले क्या हो आगे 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 और थोड़ा आगे जीसो और पीक आएगा और पीक और थोड़ा हाँ यह पकड़ा अर प्रेक पकड़ा देखो अभी आप बोलेंगे यह मत्तु स्वामी दूसरा वाला क्या कर रहा है अभी इसको मैं फ्रीज कर देता हूँ प्रीज कर देते हैं फ्रीज कर देते हैं फ्रीज कर देते हैं फ्रीज कर देते हैं 6, ओके, तो यह, ठीक है, यह पीक है, अभी देखो, यह मुद्तु स्वामी कौन है, पकड़ते हैं, गेट को क्या करते हैं, लेके जाते हैं, ठीक है, लेवल क्या करना पड़ेगा, स्किप डिस्टन्स कितना है, 46 और डियफ कितना है, बारा दोनेट 24, बदलब यह, 26 के अगर वगल में आ रहा है, बदलब यह, यहां का धार का रेडियस में सिर्प कुछ जा रहा है, समझगा है, स्किप डिस्टन्स भी अगर मेजर करोगें, बदलब अभी तो निकाल दिया था, लेकिन अगर ऐसा मेजर करो गया, तो वो यहां का आ सकता है, देखो, आया की नहीं है, 46 तक जा रहा है की नहीं जा रहा है, समझगा है, फिर से मैं करता हूँ देखो, जू प्रिस निकालता करो, वापस करो, कि मार देना पहले एंटर, फिर बात में वापस इसको चेक करेंगे, ठीक है, अभी एंटर मारने के लिए, गयर को कहा जाना जाना था, यहां पे लेका गया है, अगर यहां पे एंटर करोगे ना, तो घंटा डिये से क्या हो जाएगा, प्रॉब्लम हो सबी लोग लिख लो 45.6 में भी लिख लेता हूँ साउंड पाथ कितना आया साउंड पाथ सेंव आया दबांके मुझे बोलो मुझे पैन का करन ना चेंज करना पड़े स्किप डिस्टन्स कितना आया 39.4 39.4 39.4 अभी स्किप डिस्टन्स हो गया अभी साउंड पाथ है 45.6 और 22.8 डेप्थ 22.8 तो अभी हम लोग डेप्थ लिख लेते हैं 22.8 और ये साउंड पाथ कितना आया आदा एक्जेट आया क्या माजा आया ये तो दूसरा कलर हो गया बाई कहां पे कलर हो ये वाला बाई दूसरे आवाज मत निकारो बिच्छो से अभी इसको एंटर करना पड़ेगा कि नहीं करना पड़ेगा 58 था राइट अभी एंटर कर रहेंगे तो पहले ये मेनू में जाना दो है यहाँ पे क्या है दो है अभी एंटर करते है तो 3 आ गया अभी गेन कितना हो गया अभी अगर अगर अपको देखना है पूरा कर रहो तो 58 कर देने का है नहीं प्रिप्ति एड करना है तो देख़़ए कर दिर दिर आ रहा है एक तम इसी है इसमे बहुत म fetch कमारिता समझ में आया ना? इसमें बहुत मॉट कमारिता लेकिन पाइप नौज ब्लोक में मज़ा है, मुझा है, ओके, अभी तीसरे पॉइंट में जाएंगे हम, है ना, तीसरे पॉइंट में जाते हैं, तीसरे पॉइंट कौन चाह है, ID का थर्ड लेग, ID का थर्ड लेग, चलो, स्टार्ट करो, क्या हुआ, हाँ, वह देख लेते हैं, चलो, एक पर निकलो, बस वह कौन है, हाँ, वह कौन है, देखो, यह कौन है, यह स्किप डिस्टान्स कितना है, यहां से जिली मेजर करना पड़ेगा यह 10 से, तो यह कहां से आया, यह धार आया, हो चचा, हो मुझतु स्वामी, आवाद दूसरा बंद निकलो, देखो, यह आया कि नहीं है, 52, सुझत आया, तो यह कौन सा आये, यह जो अभी आया, यह मुझतु स्वामी निकला, हो कौन ह यहां से है, तो यह समझ के बैठने का, हमको मिल यह, हमको मिल यह, घंटा मिला, वह, बैक सरफेस वाला है, समझा है कि नहीं है, दौर देने का, वनना आपका हमाँ प्रब्लम हो जाएगा, ओके, बस वह है, आगे बढ़ते हैं, तीसरे पॉइंट के लिए, किसके पॉइंट किसके हैं ती कोंट यह, जालो दो है, चलो, नहीं का, स्टार्क रौ अगर मैंने रेंज 60 ही रखा होता तो कि अगर मने लिए कि अगर में अगर में कि से अगे सबसे करना एंड़ा तो आइसा नहीं है कि हम लोग 229.6 वह बेगी साने सबसे पीक लेकर आना क्या करना है इप क्ली क्लेकर आना है कि यह को गया अभी हिलना नहीं यह कौन है वो देख लेते हैं ठीक है अभी क्या करेंगे ग्याट को में आगे लेके जाएगा वो उसका लेवल कम करेगा ठीक है यह है लेवल कम करेगा यह इसका स्किप डिस्टंस कितना है 66.8 मतलब 67 तो अगर मैं यहां से मेजर करूं तो यह क्या बंद रहा है 66 गंटा है 66.8 तो यह मतलब 67 तो देखो यह कहां से आ रहा है यहां से आ तो इसको पकड़ना है तो यह जो है अभी इसके ओपर गेट को लेके जाते है देखो इसके ओपर लेके गए तो अभी कितना है मतलब 60 तो यहां से हमें 60 मेजर करना है यहां से मतलब यह नौच यहां पर होगा अंदर आईडी में होगा समझ में आया कि नहीं आया कितना है 34.6 अब ही हम लोगे एंटर मारते हैं ठीक है गैट को थोड़ा गैट को थोड़ा ओपर ले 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 क्या होगा अभी उसको एंटर मारते हैं तो एंटर मारो गए तो क्या होगा थर्ड पॉइंटर मारो अभी यहां पर कितना था पहले 58 ले क्या हो हां तो यह हो गया आम राड़ी एसी क्लियर समझ में आया ना और यह क्लियर करने के बाद पर पगड़ा पाइप को आखा चार बचार लगे जाओ दूसरा पाइप है दूसरा पाइप उसमें भी लग जानेगा फिर आवहां पे देरी नेकर नेकर लेकिन डीसी बनाना करने लगो कहने का मतलब यह है यह डीसी बन गया है वहां पे लिखना भी पड़ेगा ना ऐसे हुआ मैं थोड़ी चलेगा अब है यहां फें 69.60 आया एकजेटी नहीं एकजेट् लिए एकजेटी आया वहुत अच्छा हां है वह कुँआ है गया ओके यह कितना है अगा अगर्टीपोर फॉइंट पॉइंट इस डेफ्स कितना है अगर्टीटीट्पार्टीट्पॉइंट सब्सक्षिंट्राइंट नहीं है एक तम मस्त चकाच्छक डीएसी अभी यह कैसे मिलेगा साउंट पाथ कितना है एक्चूल 21.6 21.6 डिवाइड बाइट तो कितना होगा 10.8 अब ये ब्लैक मार करना न यहां पे ब्लैक लिखते है तो ये कितना आएगा 10.8 आएगा यहां पे 45.6 डिवाइड बाइट तो कितना आएगा 22.8 यहां पे 69.2 डिवाइड बाइट तो शिक्स्टी 9.2 डिवाइड बाइट तो 34.6 समझ में आया की नहीं आया इसको बनते है टाइप का डिएसी क्लियर समझ में आया ओके अभी ये जो डिएसी बन गया अभी duty हमारा start अभी इसमें आपको पता चल गया machine होके है cable होके है यह सब चीज होके है probe होके है हमारा हाथ का scanning speed वगेना सब चीज होके है हमारा चक चक डियेसी भी बराबन मिल रहा है table भी match हो रहा है तो अभी से आपको डियेसी बनाना start करना है तो मैं आशा करता हूँ आपको यह जो डियेसी है pipe noise block का यह बराबर समझ में आयागा और नहीं आया है तो इसको मैं यूटूब में चड़ा है यूटूब में जानना चाहिए कि नहीं डालना चाहिए डालना चाहिए अभी बराबर आवाज आएगा तो हम डालेंगे गुड गुड चलो अची बात है इसको अभी हम लोग यूटूब में भी डाल देते हैं ताकि हर बार बहुत मगन हमारी होता है किसका होगेज़ाई होता है साथ ये सी का आप नौज ब्लॉग का नहीं बोल रहे हैं हम दो बहुत बाहर चुम जा चुके हैं लेकिन इस बर यूटूब में भी डाल देते हैं तो लाइक करिए शेर करिए सब्सक्राइब करिए ये पहली बार में बोल रहा हो पूरे यूट किसे बार में आप नहीं हो जगए यूटूब रहा हो बड़ोग।